आज हम आपको जुड़ूआ बच्चों की कुछ ऐसी तस्वीर दिखाएंगे जिसे देखकर आप एमोशनल जरूर होंगे लेकिन आपका दिल खुशी से छूम उठेगा दरसल एम्स के डॉक्टर्स ने जन्म से जुड़े दो बच्चों को अलग कर दिया है इस सर्जरी के बाद डॉक्टर्स की काफी तारीफ की जा रही है आईए आपको दिखाते हैं कि वो बच्चे कौन हैं नमस्कार दोस्तों बोल स्काई मैं आपका अस्वागत है दिल्ली के एम्स के डॉक्टर्स ने जन्म से जुड़े हुए दो बच्चियों को अलग करने की एक सफल सर्जरी की जुड़वा बच्चों का ये जोड़ा छाती और बेट के उपरी हिस्से से जुड़ा हुआ था जुड़वा बच्चों के बीच कुछ मेन अंग साज़ा थे जिनमें निचले छाती हिर्दय को ढखने वाली परतें डाय फॉर्म और पेट शामिल था इस सर्जरी में लिवर और दिल के एरिया को अलग करना बहुत मुश्किल था और सर्जरनों की कई टीमों ने बारी-बारी से सर्जरी को सटीक और बेहदरीन तरीके से पूरा किया आपको बदा दें जुड़वा बच्चों के नाम रिध्धी और सिध्धी रखा गया है बच्चियों को लेफ्ट और राइट लिवर छादी और हिर्दय को ढखने वाली पड़तें पेट आपस में जुड़े हुए थे नौ घंटे तक चली एक क्रिटिकल सर्जरी के बाद दोनों के शरीरों को अलग करने में सफलता हासिल हुई अलग-अलग एरिया के डॉक्टर्स की टीम इस सर्जरी में शामिल थी दिल्ली एम्स में की गई ये बर्थ डिफेक्ट की सर्जरी इस तरह की तीसरी सफल कंजोइंट सर्जरी है पहली सर्जरी कोरोनकाल में की गई थी जो पूरे 24 घंटे तक चली थी लेकिन इस तीसरी सर्जरी में बच्चों के पैता होने से पहले ही बता चल गया था कि ये बच्चे आपस में जुड़े हुए है आपको बता दें कि इन दोनों जुड़ुआ बच्चों के माता पिता बरेली के रहने वाले अंकुर गुपता और दिपिका गुपता है इसके लावा आपको ये भी बता दिए कि दुनिया में जन लेने वाले हर 50,000 बच्चों में एक ऐसा मामला आता है जिन में बच्चे च्छाती और बेंट से आपस में जुड़े होते हैं वहीं एक लाख में एक ऐसा मामला सामने आता है जिसमें बच्चे सिर से आपस में जुड़े हों ऐसे बच्चों को लेकर उम्मीद नहीं छोड़ने चाहिए एम्स में ये फैसिलेटी अवेलिबल है ऐसे मरीजों को तुरंत यहां आना चाहिए वहीं बच्चियों के पिता अंकुर गुपता की फरीदपुर में ही फुटवेर की दुकान है बताया कि इस पूरी प्रॉसेस में करीब 5 लाक रुपे उनके खर्च हुए है पतनी इस 11 महीने के दौरान बच्चों के साथ एम्स में ही रही अंकुर भी इस दौरान दिल्ली में ही थे फलाल इस वीडियो में इतना ही आप क्या कहना चाहेंगे इन दोनों जोड़ों बच्चों के बारे में हमें कॉमेंट सक्षन में लिख कर जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले